Hello friends, welcome to my channel Harji Creations. इस वीडियो में मैं आपको ये एक प्यारा सा पैटर्न बताने जा रही हूँ जो कि बनाने में बहुत ही ज़्यादा इजी है। ये आप किसी भी जेंट्स स्वेटर, cardigan, बच्चों के स्वेटर पे डाल सकते हैं। ये टोटल 16 रोज का पैटर्न है और ये 10 के मल्टीपल प्लस 1 एक्स्ट्रा स्टिच और प्लस 2 एस स्टिच में बनके तैयार हो जाता है। ये Right Side है इसकी, Right Side से कुछ ऐसे दिखाई देता है ये, और ये Wrong Side से ऐसे दिखाई देता है। तो शुरू करते हैं इस पैटर्न को बनाने के लिए। इस पैटर्न को बनाने के लिए मैंने अपनी सिलाई पे टोटल 23 स्टिचेस लिए हैं। 10 का मल्टीपल 20 प्लस 1 एक्स्ट्रा स्टिच 21 और प्लस 2 एस स्टिचेस, तो टोटल 23। शुरू करते हैं first row right side. Friends please मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा। फर्स्ट, फर्स्ट स्टिच को हम ऐसे ही स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे एंड एक स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे, Purl वन स्टिच। अब इसके आगे से हमारा पैटर्न शुरू होगा। धागा इधर ही रहने देंगे हम फ्रंट साइड पे और वन स्टिच को ऐसे स्लिप कर लेंगे। इसके बाद वन स्टिच उल्टा बुनेंगे, अगेन वन स्टिच को ऐसे स्लिप करेंगे और वन स्टिच हम उल्टा बुनेंगे। देन धागा पीछे करेंगे और एक स्टिच को हम सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, वन स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे, Purl वन स्टिच। देन फिर से धागा इधर रहने देंगे, एक स्टिच को हम ऐसे ही स्लिप करेंगे, देन वन स्टिच को हम उल्टा बना लेंगे। फिर से धागा इधर ही रहने देंगे, वन स्टिच को स्लिप करेंगे और वन स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये हम यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता था। टोटल ये टू हमारे एस स्टिच है। फर्स्ट हमने यहाँ से शुरू किया था अपना पैटर्न। अब यही पैटर्न हम अपना पूरी सिलाई में रिपीट करते जाएंगे। Slip one stitch and purl one stitch, again slip one stitch, yarn in front side and purl one stitch. इसके बाद धागा बैक साइड पे करेंगे और Knit वन स्टिच, एक स्टिच को हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक स्टिच हम उल्टा बुनेंगे, purl one stitch. Then again slip one stitch and purl one, एक उल्टा बुने, पहले स्लिप किया फिर उसे उल्टा बुन लिया। फिर से यही करेंगे, एक स्लिप करेंगे और दूसरे को हम ऐसे उल्टा बुन लेंगे। लास्ट में जो हमारा एस स्टिच बचेगा, लास्ट स्टिच, उसे भी हम उल्टा बुन के अपनी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। पूरी रो में हम अपना यही पैटर्न रिपीट करते जाएंगे। Next is second row. Second row हम सारी की सारी उल्टी ही बुनेंगे, भी Wrong Side की रो होंगी वो सारी की सारी हम उल्टी ही बुनेंगे। Purl all the stitches in wrong side.
Third row slip first stitch को ऐसे ही स्लिप करेंगे, देन धागा अपने आगे की तरफ लेके आएंगे फ्रंट साइड पे और नेक्स्ट स्टिच को भी हम ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। इसके बाद अब हमारा पैटर्न शुरू होगा। पर्ल वन स्टिच, एक स्टिच को हमने उल्टा बुना, अगेन slip one stitch और एक स्टिच को हमने फिर से उल्टा बुन लिया। इसके बाद धागा बैक साइड पे करेंगे और थ्री स्टिचेस को हम सीधा बुनेंगे। Knit three stitch, one two and three. धागा अपनी तरफ करेंगे और एक स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे। अगेन slip one stitch और एक स्टिच को हम उल्टा बुन लेंगे। धागा इधर रहने देंगे और फिर से एक स्टिच को हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद से अब हमारा रिपीट पैटर्न शुरू होगा। एक स्टिच उल्टा बुना, धागा इधर ही रहने दिया, एक स्टिच को स्लिप कर दिया। अगेन एक स्टिच को हमने उल्टा बुना, धागा बैक साइड पे करेंगे, थ्री स्टिचेस हम सीधे बुनेंगे, वन टू एंड थ्री। धागा अपनी तरफ करेंगे और वन स्टिच को उल्टा बुनेंगे, then slip one stitch, then purl one, एक उल्टा। अगेन एक स्टिच को हम स्लिप करेंगे। लास्ट में हमारे पास एक स्टिच बचेगा तो उसे हम उल्टा ही बुन लेंगे। पूरी रो में हम यही पैटर्न रिपीट करेंगे। Next is fourth row. Fourth row हम सारी की सारी उल्टी बुनेंगे। Purl all the stitches in the fourth row. Fifth row, first stitch को स्लिप किया, देन धागा अपनी तरफ करेंगे, एक स्टिच को हमने उल्टा बुना, पर्ल वन स्टिच। अब इसके बाद से हमारा पैटर्न शुरू होगा। धागा इधर ही रहने देंगे अपनी फ्रंट साइड पे और वन स्टिच को ऐसे हम स्लिप कर लेंगे, देन पर्ल वन स्टिच, एक स्टिच को हमने उल्टा बुना, पहले धागा इधर रहने दिया और एक स्टिच को स्लिप किया, उसके आगे एक स्टिच को हमने उल्टा बुन लिया। देन धागा अपना बैक साइड पे करेंगे और फाइव स्टिचेस को हम सीधा बुनेंगे, one two three four and five. Knit five stitches. Then again धागा अपनी फ्रंट साइड पर करेंगे और एक स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे, धागा इधर ही रहने देंगे हम और वन स्टिच को ऐसे हम स्लिप कर लेंगे, देन पर्ल वन स्टिच। यही पैटर्न अब हमने अपनी पूरी रो में रिपीट करना है। Slip one stitch, then purl one, धागा पीछे किया और पांच सीधे बुने, one two three four and five. धागा अपनी तरफ किया और एक स्टिच को हमने उल्टा बुना, देन slip one stitch और एक स्टिच को हमने उल्टा बुन लिया। लास्ट में वन स्टिच बचेगा तो उसे भी हम उल्टा ही बुन लेंगे। सिक्स्थ रो, सिक्स्थ रो हम सारी की सारी उल्टी बनाएंगे। Purl all the stitches in the sixth row.
Seventh row, first stitch को हम ऐसे ही स्लिप करेंगे, देन धागा अपनी तरफ लेके आएंगे ऐसे फ्रंट साइड पे और नेक्स्ट स्टिच को भी हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद से अब हमारा रिपीट पैटर्न शुरू होगा। फर्स्ट स्टिच को हमने उल्टा बुना, धागा बैक साइड पे किया और सेवन स्टिचेस सीधे बुनेंगे। One two three four five six and seven. फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे और वन स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे। इसके बाद वन स्टिच हम ऐसे स्लिप कर लेंगे। यही पैटर्न अब हमने अपनी पूरी रो में रिपीट करना है। Purl वन स्टिच, एक स्टिच को उल्टा बुना, धागा पीछे लगाए और सेवन स्टिच सीधे बुने। One two three four five six and seven, knit seven, धागा अपनी तरफ लाया और वन स्टिच को उल्टा बुना, धागा इधर ही रहने देंगे और वन स्टिच को ऐसे हम स्लिप कर लेंगे। लास्ट में वन स्टिच बचेगा स्टिच तो उसे हम उल्टा बुन लेंगे। पूरी रो में यही पैटर्न रिपीट करेंगे। एट्थ रो, एट्थ रो हम सारी की सारी उल्टी बनाएंगे। Purl all the stitches in the eighth row. Ninth row, first stitch को हमने स्लिप किया, नेक्स्ट स्टिच को हमने सीधा बुन लिया, नेट वन स्टिच। इसके बाद से हमारा पैटर्न शुरू होगा। धागा अपनी तरफ लाएंगे और एक स्टिच को उल्टा बुनेंगे, धागा इधर ही रहने देंगे। वन स्टिच को ऐसे स्लिप कर लिया, देन एक स्टिच को फिर से उल्टा बुना, नेक्स्ट स्टिच हमने स्लिप कर लिया, एक स्टिच को उल्टा बुना, नेक्स्ट स्टिच हमने फिर से स्लिप कर लिया, एक स्टिच को उल्टा बुना, नेक्स्ट स्टिच को हमने अगेन स्लिप कर लिया और एक स्टिच उल्टा बुना, धागा पीछे किया और एक स्टिच को हमने सीधा बुन लिया। पूरी रो में अब हमने अपना यही पैटर्न रिपीट करना है। रिपीट पैटर्न शुरू होगा। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक स्टिच को उल्टा बुनेंगे, देन धागा इधर ही रहने देंगे, एक स्टिच को ऐसे स्लिप किया, अगेन एक स्टिच बुना, एक स्टिच को स्लिप किया, वन स्टिच बुन लिया, एक स्टिच को स्लिप किया, नेक्स्ट स्टिच बुन लिया, एक स्टिच को स्लिप किया, नेक्स्ट स्टिच बुन लिया, धागा पीछे किया, एक सीधा स्टिच और लास्ट में वन स्टिच बचेगा तो उसे हम उल्टा बुन लेंगे। टेंथ रो, टेंथ रो हम सारी की सारी उल्टी बनाएंगे। Purl all the stitches in the tenth row. Eleventh row, first stitch को हमने स्लिप किया, नेक्स्ट स्टिच को हमने सीधा बुन लिया। अब इसके बाद से हमारा पैटर्न शुरू होगा। एक स्टिच सीधा बुना, धागा अपनी तरफ किया और एक स्टिच को हमने उल्टा बुना, धागा इधर रहने देंगे, वन स्टिच को स्लिप कर लेंगे, अगेन एक स्टिच उल्टा बुनेंगे, धागा इधर ही रहने देंगे और एक स्टिच को ऐसे स्लिप कर लेंगे। फिर से एक स्टिच को उल्टा बुनेंगे, धागा इधर रहने देंगे और एक स्टिच स्लिप कर लेंगे। अगेन एक स्टिच को हमने उल्टा बुना, धागा बैक साइड पे करेंगे और टू स्टिच सीधे बुनेंगे, वन एंड टू। यही पैटर्न हम अपनी पूरी रो में रिपीट करेंगे। एक स्टिच सीधा बुनेंगे, वन स्टिच उल्टा, धागा इधर रहने दिया, एक स्टिच स्लिप कर लिया। Then again purl one stitch, एक स्टिच को स्लिप किया, अगेन एक स्टिच को उल्टा बुना, एक स्टिच को स्लिप किया और एक स्टिच को उल्टा बुना। धागा पीछे करेंगे और टू स्टिचेस को हम सीधा बुनेंगे। लास्ट में एक स्टिच बचेगा तो उसे हम उल्टा बुन लेंगे। पूरी रो में यही पैटर्न रिपीट करेंगे। Next is twelfth row. Twelfth row हम सारी की सारी उल्टी बनाएंगे। Purl all the stitches in the twelfth row. Thirteenth row, first stitch को स्लिप किया, नेक्स्ट स्टिच को हमने सीधा बुन लिया। इसके बाद से हमारा पैटर्न शुरू होगा। टू स्टिचेस सीधे बुने, धागा अपनी तरफ करेंगे, वन स्टिच को उल्टा बुना, देन स्लिप वन स्टिच। इसके बाद एक स्टिच को फिर से उल्टा बुनेंगे, अगेन स्लिप वन स्टिच और एक स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे। धागा बैक साइड पे करेंगे और थ्री स्टिचेस सीधे बुनेंगे, वन टू एंड थ्री। यही पैटर्न हम अपनी पूरी रो में रिपीट करेंगे। टू स्टिचेस सीधे, धागा अपनी तरफ किया, वन पर्ल स्टिच, एक उल्टा स्टिच, एक स्टिच को स्लिप किया, अगेन एक स्टिच उल्टा बुना, नेक्स्ट स्टिच को स्लिप किया, एक स्टिच हमने उल्टा बुना, धागा बैक साइड पे किया, थ्री स्टिचेस को हमने सीधा बुन लिया। लास्ट में वन स्टिच बचेगा तो उसे हम उल्टा बुन लेंगे। फोर्टीन रो, फोर्टीन रो हम सारी की सारी उल्टी बुनेंगे। Purl all the stitches in the fourteenth row. Fifteenth row, first stitch को स्लिप किया, एक स्टिच को हमने सीधा बुन लिया। अब इसके बाद से हमारा पैटर्न शुरू होगा। Knit three stitches, three stitches हमने सीधे बुने, धागा अपनी तरफ करेंगे और एक स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे, धागा इधर ही रहने देंगे और वन स्टिच को ऐसे स्लिप कर लेंगे। अगेन एक स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे और फोर स्टिचेस सीधे बुनेंगे, वन टू थ्री एंड फोर। पूरी रो में हमने अपना यही पैटर्न रिपीट करना है। थ्री स्टिचेस सीधे बुने, वन टू एंड थ्री, धागा अपनी तरफ किया, वन स्टिच को उल्टा बुना, then slip one stitch, again एक स्टिच को हमने उल्टा बुना, धागा बैक साइड पे किया और फोर स्टिच सीधे बुने, one two three and four. Last में वन स्टिच बचेगा तो उसे हम उल्टा ही बुन लेंगे। पूरी रो में हम यही पैटर्न रिपीट करेंगे। नेक्स्ट है सिक्सटीन रो। सिक्सटीन रो हम सारी की सारी उल्टी ही बना के कंप्लीट करेंगे। Purl all the stitches in the sixteen row. Friends, after the sixteen row हमारे पास ये पैटर्न ऐसे बन के तैयार हो गया। इसके बाद से फिर से हम अपनी वन टू सिक्सटीन रो रिपीट करेंगे तो हमें ये कंटिन्यू ऐसे खूबसूरत सा पैटर्न मिल जाएगा। Thank you for watching my video.